अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? स्टार्ट करने से पहले कुछ कहना चाहूँगी। मेरे चैनल का एम आपको आसान तरीके से घर बैठे पढ़ाना है। बहुत से लोग माशाल्लाह सीख भी रहे हैं, आपकी दुआएं मिलती हैं, अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं, तो यकीन करें बहुत खुशी होती है और इसके लिए आप सबका बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ। और मज़ीद हौसला अफजाई के लिए आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि काइंडली चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दुआ में याद रखें ताकि मैं आपके लिए इसी मेहनत और लगन से काम करती रहूँ। तो स्टार्ट करते हैं New Oxford Modern English book three unit ten therailwayjourney, रेल का सफ़र। वर्ड्स टू नो, बंक, ट्रेन में सोने का या बैठने का तख्ता, इसको बर्थ भी कहते हैं। कंपार्टमेंट, रेल का डब्बा या कमरा, a separate section or part. Rumble, अफरा तफरी या गरजने की आवाज़, गड़गड़ाहट की जो आवाज़ होती है उसे कहते हैं। स्क्रीच, चीखना। स्नार्लिंग, गुर्राना या उलझना। Sahar and Razi were going to spend a week with their friend Moiz in Lahore. Sahar और रज़ी लाहौर में अपने दोस्त मोइज़ के पास के यहाँ एक हफ्ता गुजारने जा रहे थे। Both their families had come to see the boys off at the station. और इन दोनों के घर वाले इनको यानी लड़कों को रुखसत करने के लिए स्टेशन पर आए हुए थे। Razi's dog Timmy was excited. रज़ी का कुत्ता टिमी बहुत एक्साइटेड था यानी पुरजोश था। He knew something was going on. वो जानता था कि कुछ हो रहा है because everyone was talking to him and stroking him, क्योंकि हर कोई उससे बातें कर रहा था और उसे थपथपा रहा था। स्ट्रोकिंग मीन थपथपाना। Timmy was also going to Lahore. Timmy भी लाहौर जा रहा था। Sahar's father looked down the platform. Sahar के वालिद ने प्लेटफॉर्म के दूसरी तरफ देखा, निगाह डाली and saw the guard take out his green flag. और गार्ड को अपनी सब्ज जो झंडी थी निकालते हुए देखा। He said, उन्होंने कहा, now boys jump on to the train. लड़कों अब रेलगाड़ी पर सवार हो जाओ। Razi's father gave him a big hug and said, रज़ी के वालिद ने उसे गले से लगाया और कहा, Moiz father will meet you at Lahore city station. Moiz के वालिद तुम्हें लाहौर सिटी स्टेशन पर मिलेंगे। बी केयरफुल, मुहतात रहना। And don't do anything foolish, और कोई बेवकूफ़ी मत करना। Goodbye boys, said Razi's mother. रज़ी की अम्मी ने भी उन्हें खुदा हाफिज़ कहा। Don't stand near the door, और नसीहत की कि दरवाजे के करीब मत खड़े होना। And don't put your hands out of the windows, और अपने हाथ खिड़कियों से बाहर मत निकालना। Even Sahar's young sister had some advice for the boys. यहाँ तक कि साहर की छोटी बहन के पास भी लड़कों के लिए एक अदद मशवरा मौजूद था। Look after your money, अपने पैसों की हिफाजत करना। She said, उसने कहा, and pointed to the small wallet, और उस छोटे से बटुए की तरफ इशारा किया, that Razi had in his shirt pocket, जो रज़ी की शर्ट की जेब में था। The guard blew his whistle, guard ने अपनी सीटी बजाई। Slowly the train began to move, Aahista Aahista रेलगाड़ी हरकत करने लगी। Everyone waved, सबने हाथ हिलाए। ये जो मीनिंग्स मैंने लिखे होते हैं इन्हें आप नोट किया करें। The boys spread their sheets on the bunks, लड़कों ने अपनी चादरें तख्तों पर बिछा दी जो बर्थ थी गाड़ी में उनके ऊपर। Razi took the lower bunk, रज़ी ने नीचे वाला तख्ता लिया। And Sahar had the one above him, और साहर ने उसके ऊपर वाला ले लिया। Timmy curled up on the bottom of Razi's bunk. Timmy जो उनका डॉग था वो रज़ी के तख्ते के नीचे सिमट गया। कर्ल्ड मीन सिमट जाना। And lay there wagging his tail, और वहां लेटा अपनी दुम हिलाने लगा। Soon the train was rushing through the night. जल्द ही रेलगाड़ी रात के अंधेरे में तेज़ी से हरकत कर रही थी। रशिंग का मतलब होता है तेज़ी से हरकत करना। The boys ate their food by the open window. लड़कों ने खुली खिड़की के पास बैठकर खाना खाया। And enjoyed the cool wind blowing into the compartment, और डब्बे में आने वाली ठंडी हवा का लुत्फ उठाया। They watched the lights of the cars in the distance.
और उन्होंने दूर नज़र आती कारों की रोशनियों को देखा। Sometimes the train slowed down as it rumbled over a long bridge. बाज़ औक़ात किसी लंबे से पुल के ऊपर से गड़गड़ करते हुए गुजरते हुए रेलगाड़ी आहिस्ता हो जाती। Sometimes it passed through a small town. बाज़ औक़ात ये किसी छोटे से कस्बे में से गुजरती। By ten o'clock the boys were feeling quite sleepy. दस बजे के करीब लड़के खासी गनूदगी महसूस करने लगे थे। The brakes screeched, ब्रेकें चीखीं and the train came to a stop at a small station. और रेलगाड़ी एक छोटे से स्टेशन पर रुक गई। Razi settled his head on the pillow. रज़ी ने अपना सर सरहाने पर, तकिए पर रख दिया। Then he heard Timmy growl. तब उसने टिमी को गुर्राते हुए सुना। And he opened his eyes. और उसने अपनी आंखें खोल दी। There was a hand right in front of his face. उसके चेहरे के ऐन सामने एक हाथ था। The hand went straight to his pocket. हाथ सीधा उसकी जेब की तरफ गया। And came out with his wallet. और उसके बटुए के साथ बाहर आ गया। Timmy barked loudly. टिमी जोर से भौंका। And jumped towards the window. और खिड़की की तरफ उछला। Razi leapt up shouting. रज़ी चिल्लाता हुआ उछल खड़ा हुआ। Thief, stop thief. चोर, चोर को रोको। Sahar sat up. सहर उठकर बैठ गया। Razi opened the door. रज़ी ने दरवाज़ा खोला। And Timmy ran off after the man. और टिमी आदमी के पीछे भाग खड़ा हुआ। Razi jumped off the train. रज़ी ने रेलगाड़ी से छलांग लगा दी। And saw the man climb over some railings at the end of the platform. और उसने आदमी को प्लेटफॉर्म के आखिर पर चंद चंद जंगलों पर चढ़ते हुए देखा। He was running after the man. वो आदमी के पीछे भाग रहा था। When he heard the whistle. जब उसने सीटी की आवाज़ सुनी। Razi turned round. रज़ी मुड़ा। The train was leaving the station without him. रेलगाड़ी उसके बगैर स्टेशन छोड़ रही थी।
The train picked up speed. रेलगाड़ी ने रफ्तार पकड़ी and disappeared into the darkness और अंधेरे में गायब हो गई। The station master and some other men came running. Station master और चंद दूसरे आदमी भागते हुए आए। What happened? Asked the station master. Station master ने पूछा क्या हुआ? Razi quickly explained. रज़ी ने जल्दी जल्दी वजाहत की। Just then they heard a cry from the railway yard. उसी वक्त उन्होंने रेलवे यार्ड से एक चीख की आवाज़ सुनी। रेलवे यार्ड कहते हैं रेलगाड़ियों का गैराज या फिर जहां रेल के डिब्बे वगैरह खड़े किए जाते हैं और जोड़े जाते हैं या उन पर सामान लोड किया जाता है, उस एरिया को कहते हैं। They all climbed over the railings into the yard. वो सब जंगले फलांग कर यार्ड में पहुंचे। The cries grew louder. चीखों की आवाज़ बुलंद हो गई। Over there near the wall shouted one of the men. वहाँ दीवार के पास आदमियों में से एक चिल्लाया। They ran towards the wall. वो दीवार की तरफ भागे and saw a man standing there. और एक आदमी को वहाँ खड़े हुए देखा। Timmy was standing in front of him. Timmy उसके सामने खड़ा था, ग्राउलिंग एंड स्नार्लिंग, और उस पर गुर्रा रहा था और दांत निकाल रहा था। The dog had a piece of the man's trousers in his mouth. आदमी की पतलून का एक टुकड़ा डॉग के मुंह में था। In the man's hand was Razi's wallet. आदमी के हाथ में रज़ी का बटुआ था। Well done Timmy, cried Razi. बहुत खूब टिमी, रज़ी चिल्लाया। You have caught the thief. तुमने चोर को पकड़ लिया। The dog stopped growling and began to wag his tail. कुत्ते ने गुर्राना बंद कर दिया और अपनी दुम हिलाने लगा। Two of the men caught hold of the thief. दो आदमियों ने चोर को पकड़ लिया and marched him off to the station master's office. और स्टेशन मास्टर के दफ्तर में ले गए। One of the men gave Razi his wallet. आदमियों में से एक ने रज़ी का बटुआ उसे दे दिया। He was delighted. वो बहुत खुश था। But then he remembered the train. मगर फिर उसे रेलगाड़ी याद आ गई। What shall I do now? He asked. अब मैं क्या करूँगा? उसने पूछा। My friend Sahar is on the train. मेरा दोस्त साहर रेलगाड़ी पर है। And it has left without me. और वो मेरे बगैर निकल गई है। The station master said, don't worry. Station master ने कहा, फिक्र मत करो, परेशान मत हो। माय बॉय, मेरे बच्चे। You come with me, तुम मेरे साथ आओ। So Razi followed him, लिहाजा रज़ी उसके पीछे पीछे चल दिया। When they reached the platform, जब वो प्लेटफॉर्म पर पहुंचे, there was the train, तो ट्रेन रेलगाड़ी वहां खड़ी थी। And there was Sahar standing on the platform surrounded by a large group of people, और साहर लोगों के एक बड़े से गिरोह के बीच में घिरा हुआ खड़ा था। Razi ran up to him, रज़ी भागकर उसके पास पहुंचा। Sahar, Sahar, he shouted, Sahar Sahar वो चिल्लाया। I thought the train had left without me, मैं समझा था कि रेलगाड़ी मेरे बगैर चली गई है। I pulled the chain to stop the train, said Sahar, मैंने रेलगाड़ी को रोकने के लिए चेन यानी जंजीर खींच दी थी, साहर ने कहा। The engine driver brought the train back, और इंजन का जो ड्राइवर था वो रेलगाड़ी को वापस ले आया। The boys and all the other passengers boarded the train again, लड़के और बाकी सब मुसाफिर दोबारा रेलगाड़ी में सवार हो गए। Soon they were off again, जल्द ही वो फिर से रवाना हो चुके थे। What an exciting story we will have to tell Moiz, said Razi as the train rattled on through the night. हमारे पास मोइज़ को सुनाने के लिए कितनी दिलचस्प कहानी होगी। रेलगाड़ी के रात के अंधेरे में से खड़खड़ करते गुजरते हुए रज़ी ने कहा। तो ये यूनिट टेन आपका हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज, क्वेश्चन आंसर्स और वर्ड मीनिंग्स करेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।